आप सोचिए, सौ वर्ष की बुजुर्ग महिला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आदरणीय मां, समझिएगा बहुत ध्यान से, जिनका राजनीति से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आदरणीय मां, सौ वर्ष की बुजुर्ग महिला, जिनका राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, जिन्हें गुजरात की राजनीति से जिनका कोई संबंध नहीं है, उन हीराबा के लिए असभ्य, अभद्र, अमर्यादित, अपमानजनक, ओछी टिप्पणी। सौ वर्ष की एक बुजुर्ग को मतलब नीच किस्म की राजनीति में घसीट दिया गया। राजनीति बदलने का दावा था, उन्हें लेकर इतना गिरा हुआ बयान, आपको भरोसा नहीं होगा। पहले आप खुद सुनिए और खुद तय कीजिए कि ये किस तरह की राजनीति है। वो बयान को बहुत ध्यान से सुनिएगा, फिर आप एहसास करेंगे कि राजनीति का स्तर, राजनीतिक शुचिता और राजनीतिक मर्यादा का स्तर कहां तक गिर चुका है। सुनिए आप।
નરેન્દ્ર મોદીની સભાનો ખર્ચો કેમ નથી માંગતા તમે? નો માણસ એનો ખર્ચો માંગો. અને હીરાબા આવીને પાછા નાટકો કરે, આપણને બોલતા શરમ આવે એટલી મોટી ઉંમરના વ્યક્તિ વિશે, પણ એ લોકો નથી શરમાતા. સિત્તેર વર્ષનો મોદી થવા આવ્યો, હીરાબા પોતે સોએ પહોંચવા આવશે તોય મારા બેટા બે માંથી એક નાટકો બંધ કરતા નથી. નરેન્દ્ર મોદીની સભાનો ખર્ચો કેમ નથી માંગતા તમે? નો માણસ એનો ખર્ચો માંગો. અને હીરાબા આવીને પાછા નાટકો કરે, આપણને બોલતા શરમ આવે એટલી મોટી ઉંમરના વ્યક્તિ વિશે, પણ એ લોકો નથી શરમાતા. સિત્તેર વર્ષનો મોદી થવા આવ્યો, હીરાબા પોતે સોએ પહોંચવા આવશે તોય મારા બેટા બે માંથી એક નાટકો બંધ કરતા નથી.
वो बोलते हुए कह रहे हैं मुझे बोलते हुए शर्म आ रही है, फिर भी बोल रहे हैं। शर्म आनी चाहिए भाई साहब आपको, इतालिया साहब आपको शर्म आनी चाहिए। आप कह रहे हैं मुझे बोलते हुए शर्म आ रही है, लेकिन आप फिर भी बोल रहे हैं। हम कह रहे हैं आप कीजिए ना भाई विरोध, आप कीजिए भाई, राजनीति में विरोध होना चाहिए भाई, बहुत जरूरी। आप कीजिए विरोध, प्रधानमंत्री का कीजिए, आप कीजिए विरोध bjp का कीजिए, आप कीजिए विरोध bjp की नीतियों का कीजिए। आपको जितने सवाल उठाने उठाइए भाई, बहुत जरूरी है लोकतंत्र के लिए। हम भी चाहते हैं आप सवाल उठाएं। जितनी निंदा करनी आप कीजिए ना, जिन्हें आप कंस की औलाद कहते हैं उन्हें सबक सिखाइए भाई, चलिए बहुत जरूरी है, सही बात है। आम आदमी पार्टी अगर मजबूत हो रही है और bjp के साथ मुकाबला है, चलिए बहुत अच्छी चीज है, लेकिन ध्यान रखिए कि निंदा की राजनीति में नीचता के रसातल तक कम से कम मत पहुंचिए। क्या ये नफरत की राजनीति नहीं है कि आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां सौ वर्षीय हीरा बा को भी आप घसीट रहे हैं और फिर उन पर टिप्पणी कर रहे हैं, कह रहे हैं मुझे शर्म आ रही है, लेकिन आप बोल भी रहे हैं, आपको आनी चाहिए शर्म। अब जब सवाल पूछ रहे हैं, और तो सुनिए, जब सवाल पूछ रहे हैं तो जवाब में भी ऐसी अभद्र टिप्पणी जिसे हम हमें बीप करना पड़ा है, वो भी सुना दीजिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां को लेकर ऐसी अभद्र टिप्पणी की गई, उसको लेकर गोपाल राय आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर हैं, उनका पक्ष एक बार सुनिए, आपको फिर नहीं भरोसा होगा।
उसमें वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री की माँ का अपमान कर रहे हैं उसमें।
एजेंडा ये है ही नहीं, वो तो रोजाना एक बात कहते हैं, आज इसका हो गया, आज उसका हो गया, आज उसका हो गया, आज उसका हो गया। पूरे देश में तीन सौ पैंसठ दिन भाजपाई पूरे देश का अपमान कर रहे हैं, जिसकी मर्जी, कोई वीडियो जारी नहीं होता है।
उसमें वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री की माँ का अपमान कर रहे हैं उसमें।
एजेंडा ये है ही नहीं, वो तो रोजाना एक बात कहते हैं, आज इसका हो गया, आज उसका हो गया, आज उसका हो गया, आज उसका हो गया। पूरे देश में तीन सौ पैंसठ दिन भाजपाई पूरे देश का अपमान कर रहे हैं, जिसकी मर्जी, कोई वीडियो जारी नहीं होता है।
देखिए, आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा था कि यह बयान इटालिया साहब का तब का है जब आप वो आम आदमी पार्टी में नहीं थे। तो जब बयान, जब बयान पर सवाल पूछा तो कहा जा सकता था कि अशोभनीय बयान है, गलत बयान है, कोई टिप्पणी नहीं की गलत बयान है ऐसा, बल्कि उल्टा अभद्र टिप्पणी की गई। इसलिए bjp सवाल उठा रही है कि प्रधानमंत्री के खिलाफ असभ्य टिप्पणी, प्रधानमंत्री की मां के खिलाफ अभद्र टिप्पणी क्या बिना kejriwal की मर्जी के हो सकती है? bjp कह रही है कि kejriwal के इशारे पर यह सब कुछ हो रहा है। सवाल यह भी, क्या स्वच्छ राजनीति का दावा करने वाली आम आदमी पार्टी ऐसे असभ्य और अभद्र बयानों के साथ है? स्मृति ईरानी भी आज सामने है, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की और उनकी तरफ से भी कहा गया कि गुस्सा उनको नहीं, गुजरात के लोगों को आ रहा है। आज गुजरात के लोगों में गुस्सा है और गुजरात की जनता जवाब देगी।